What's up everyone, hope you are doing fantastic today, so guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा LUTs, जो की color grading के लिए use होती है, LUTs फाइल को आप DaVinci Resolve में कैसे install कर सकते हैं, और साथी साथ उनको grading के time में कैसे control कर सकते हैं, इस वीडियो के end में मैं आपको एक ऐसी सवरदस्त website के बारे में भी बताऊँगा, जहां से आप free में हजारो LUTs डाउनलोड कर सकते हैं, और DaVinci Resolve नहीं आप किसी भी editing software के साथ use कर सकते हैं, चाहे आप Premiere Pro use करते हों, या फिर आप Final Cut Pro use करते हों, जिस भी software में LUTs फाइल सपोर्ट करते हैं, उन software में आप वो free LUTs यूज़ कर सकते हैं, लेट्स गो, तो guys, सबसे पहले हम अपने सारे LUTs को एक folder में इंस्टॉल कर लेंगे, या एक साथ इखटा कर लेंगे, जैसे कि आप यहां देख सकते हैं, मैंने एक folder में सारे LUTs को इखटा कर रखा है, इसके बाद आप DaVinci Resolve को open करेंगे, और जब यह file open जाएगी, तो आप एक नया project खोल सकते हैं, या फिर आपका कोई existing project वो भी खोल सकते हैं, तो मैं यहां पर अपने case में existing project खोल लूँगा, जो मेरा already बना हुआ है पहले का, जब यह project खोल जाएगा, तो यह right hand corner में एक range का आइकन आता है, यहां पर इस पर हम click करेंगे, आप एक लूट करेंगे, हम उसे खोल सकते हैं यहां पर यहां पर जाएगा और इसके अंदर जाके आप थोड़ा च्रॉल डान करेंगे तो यहां पर एक look up table वाल ओप्चन आएगा, अब यहां पे जब आप यह ओपन यह फोल्टर करेंगे तो यहां पे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पे सारे दिखाएगा के actually Davinci Resolve इस फोल्टर में अपने सारे लुक अप टेबल को स्टोर करता है तो हमको भी अपने सारे जो हमने अभी एक फोल्टर में डाले उनको कौपी करके यहां लेके आना है तो हम पहले अपने उस फोल्टर में जाएंगे यहां पे हमारी सारी लुक अप टेबल रखेंगे सारी फाइल को सिलेक करेंगे कॉपी करेंगे वापस दरविंच रिजॉल्व के अंदर आएंगे और यहां पे ओपन टेबल फोल्टर करेंगे और यहां पे आके कंट्रोल भी करके सारे लट फाइल को पेस्ट कर देंगे यह पेस्ट हो गया, अब हम इसको बंद कर देंगे और यहाँ पर यह option आता है update list आप जैसी इस पर click करेंगे तो यह थोड़ी दर के लिए आपका system freeze हो जाएगा क्योंकि वो सारी lookup table को update करो और यह साथ देखी यहाँ पर update फिनिश हो गया हम इसको save करके बहार आजाएगे अब अगर हम color time में जाएं तो color time में जब यहाँ पर lookup लट पर create करेंगे तो यहाँ पर देखी आपके सारे लट आगए यह folder जो मैंने भी डाला तरी आगया है इसके अंदर हम जाके यह देखी यह सारे आगया और आप इन पर click करेंगे तो real time आपकी image में effect भी दिखाएगा कि कौन सा लट आपकी image में कैसा लग रहा है अब हम एक नया serial node create करके एक लट इस video clip पर लगाएंगे तो मैं कोई भी एक लट select कर लूँगा इस में से जो मैंने अभी install की है यह वाला कर लेता हूँ करके इस यह जो link दे रहा है flashluts.com आपको यहां पर आना है और यहां पर आके देखेंगे यहां पर धेरो लट्स अवेलेबल है और सब free of cost देखने है number of pages मतलब एक के बाद एक पेज भरे पड़े है तो यहां पर आप लट्स डाउन्लोड कर सकते हैं आप अपना लट एड भी कर सकते हैं अगर आपके पास कोई लट बना हुआ और browse में जाके आप यहां डून भी सकते हैं इसमें अची बात यह है कि आप गामा के हिसाब से लट्स भी डाउन्लोड कर सकते हैं गामा बोले तो for example अगर आप sony शूट करते हैं और आप s-lock 2 शूट करते हैं तो आप यहां पर आके s-lock 2 सेलेक्ट करिए और search का बटन दबाईए अब यहां पर जितने भी लट्स आएं अगर आपको पसंद आजा यह लट्स आपको कुछ नहीं करना आपको बस यहां पर क्लिक करना है यहां पर एक one time registration पेज खुलेगा आप उसमें अपने आपको रजिस्टर करिए और यह लट्स आपका डाउनलोड हो जाएगा और गाइस अमेजिंग है मतलब इसमें एक popular category है यहां पर बहुत ही popular LUTs हैं और यहां पर आपको हर तरीके के हर camera का LUT मिलेगा और सब कुछ free of cost है तो आज की वीडियो के लिए सिफ इतना ही मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो बढ़िया लगी होगी आपको कुछ नया जानने को मिला होगा और अगर आपका कोई सब्सक्राइब हो तो आप इस वीडियो के नीचे comment करिए और मैं बहुत वीडियो उसको answer करने की कोशिश करूंगा आप मेरे को मेरे instagram पे भी follow कर सकते हैं यह मेरे instagram profile है यहां पर आप मेरे को अपने सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और आम face to face तो नहीं लेकिन one to one बात कर सकते हैं यहां पर और गाइस प्लीज अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगे ना तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरू कर दियेगा और हो सके तो बेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिए और मैं जल्दी अगले हफते आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेके मिलू हुआ तब तक आप इंजॉय करिए और अपना ध्यान रखिए बाबाए